दादी माँ के 31 आसान टिप्स। नमस्ते फ्रेंड्स, आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं 31 ऐसी बेहद जरूरी बातें जो आपकी रोजमर्रा की जिंदगी को आसान बना देगी। ये टिप्स दादी माँ के अनुभव से हैं और आपको जरूर अपनानी चाहिए। टिप नंबर एक, सर्दियों में मूली के पत्तों का रस पीने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। नंबर दो, रात के खाने और दोपहर के खाने के बाद एक लहसुन खाएं, वजन तेजी से कम होगा। तीन, कीवी का जूस बालों के लिए बहुत फायदेमंद है। चार, बादाम के तेल से शरीर पर मालिश करने से खुजली की समस्या से राहत मिलती है। नंबर पाँच, यदि आप रात को सोने से पहले अपना चेहरा धोने की आदत डालें तो इससे झुर्रियाँ और मुहासे नहीं होते और चेहरा चमकदार बनता है। छः, दो चम्मच मलाई में कुछ बूंदे नींबू का रस मिलाकर सोने से पहले चेहरे पर लगाएं। सुबह गुनगुने पानी से चेहरा धो ले। रोजाना इस उपाय को करने से मुहासे के निशान दूर हो जाएंगे। सात, कद्दू के बीजों में सबसे अधिक मात्रा में प्रोटीन होता है। आठ, दिन में एक बार चेहरा धोने के लिए सादे पानी की जगह चावल के पानी का उपयोग करें, इससे रंगत तेजी से निखरती है। नंबर नौ, दिमाग तेज करने के लिए कुछ आसान उपाय। एक, दिन में आठ से दस ग्लास पानी पीने से याददाश्त और एकाग्रता बढ़ती है। दो, अपने आहार में विटामिन बी ट्वेल्व और बी नाइन से भरपूर खाद्य पदार्थ शामिल करें ताकि आपके शरीर को ज़्यादा ऊर्जा मिले और आपका दिमाग तेज हो। तीन, योग, पैदल चलना, दौड़ना या कोई अन्य व्यायाम जैसी शारीरिक गतिविधियां मस्तिष्क में रक्त प्रवाह को बढ़ाती हैं, जिससे नए न्यूरॉन्स का निर्माण होता है, जिससे याददाश्त में सुधार होता है। चार, हर रोज सात से आठ घंटे की नींद याददाश्त को बेहतर बनाने में मदद करती है। नींद के दौरान दिमाग दिन भर की जानकारी को व्यवस्थित करता है, जिससे याद रखने की क्षमता बढ़ती है। पाँच, स्मरण शक्ति बढ़ाने के लिए अपने आहार में ओमेगा थ्री युक्त खाद्य पदार्थ शामिल करें। हर दिन हरी सब्जियां, नट्स, बीज, मछली और फल खाएं।
छः, नई भाषा, नया संगीत, वाद्य यंत्र या नया कौशल सीखना याददाश्त बढ़ाने का एक शानदार तरीका है। ये मस्तिष्क के नए हिस्सों को सक्रिय करता है और याददाश्त को बेहतर बनाता है। सात, अगर आप किसी नई जानकारी को लंबे समय तक याद रखना चाहते हैं तो उसे नियमित रूप से दोहराते रहें। बार बार पढ़ने से जानकारी दिमाग में जम जाती है। नंबर दस, दूध पीने के बाद नींबू या संतरा नहीं खाना चाहिए। ग्यारह, खाने के तुरंत बाद सोने से व्यक्ति की उम्र तेजी से बढ़ती है, इसलिए खाने के दो घंटे बाद ही सोना चाहिए। बारह, नाशपाती खाने से दिल की धड़कन कम होती है। तेरह, सुबह खाली पेट दो ग्लास पानी पीने से शरीर के आंतरिक अंग सक्रिय होते हैं और चेहरे पर चमक आती है। चौदह, फिटकरी को पानी में भिगोकर चेहरे पर हल्के हाथों से मलें। जब ये सूख जाए तो सादे पानी से चेहरा धो लें, चेहरे की झुर्रियाँ दूर हो जाएगी। पंद्रह, बहुत ज़्यादा गैस बनना या खट्टी डकारें आना कई बार लीवर की खराबी का लक्षण भी हो सकता है। इसके लिए रोजाना किशमिश का पानी पिए। सोलह, अगर आपको सीने में दर्द है तो अजवाइन के बीजों का धुआँ लेने से दर्द से राहत मिलेगी। सत्रह, हरे धनिए को पीसकर मस्से वाली जगह पर लगाएं, इससे मस्से गायब हो जाएंगे। अठारह, शहतूत खाने से गले के दर्द से राहत मिलती है। उन्नीस, गेहूं के आसपास भी नहीं भटकेंगे घुन। इन तीन तरीकों से करें लंबे समय तक अनाज स्टोर। एक, नीम के पत्ते प्राकृतिक कीटनाशक का काम करते हैं। अगर आप गेहूं को लंबे समय तक स्टोर करना चाहते हैं तो उसमें नीम के पत्ते डाल दें। दो, लहसुन की तेज गंध से सारे घुन और कीड़े भाग जाते हैं। ऐसे में आप घुन से छुटकारा पाने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तीन, आप कपूर और लौंग की मदद से घुन से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए गेहूं में कपूर और लौंग डालकर रख दें। इसकी तेज गंध से घुन भाग जाएंगे।
बीस, संतरा खाने से चेहरे की सुंदरता बढ़ती है। शिशुओं को संतरा नहीं देना चाहिए। इक्कीस, तेज बुखार होने पर गेंदे की चाय पीने से शीघ्र राहत मिलती है। बाईस, पानी में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर सप्ताह में एक बार पीने से पेट साफ रहता है। तेईस, जो लोग कमजोरी से परेशान हैं उन्हें एक गिलास दूध में इलायची के दाने उबालकर पीना चाहिए, इससे कमजोरी दूर हो जाएगी। चौबीस, कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल जितना संभव हो उतना कम करें, क्योंकि इससे दांतों में पायरिया हो सकता है। पच्चीस, आपके घर की टंकी का पानी सौ साल तक भी खराब नहीं होगा अगर आप उसमें जामुन की लकड़ी का एक टुकड़ा डाल दें। पुराने समय में जब लोगों के पास आरओ नहीं होता था तो वह गमले में जामुन की लकड़ी का एक टुकड़ा या कुएं में जामुन की लकड़ी का एक टुकड़ा डाल देते थे, क्योंकि जामुन की लकड़ी फाइटोकेमिकल छोड़ती है जो पानी में कीड़ों को पनपने नहीं देता। ये रसायन पानी में मौजूद कीड़ों को मार देता है। अगर ये रसायन हमारे पेट में चला जाए तो ये हमारे लिए बहुत फायदेमंद होता है। ये कई बीमारियों से लड़ने में मदद करता है। इसलिए आपने सुना होगा कि पुराने समय के लोग सौ डेढ़ सौ साल तक जीते हैं। छब्बीस, काजू खाने से पेट लंबे समय तक भरा रहता है, जिससे हम ज़्यादा खाने से बच जाते हैं और हमारा वजन भी नियंत्रित रहता है। सत्ताईस, चावल के पानी का सिर पर प्रयोग करने से बाल झड़ना बंद हो जाता है और बालों की वृद्धि भी होती है। अट्ठाईस, अगर महिलाएं लगातार मैगी का सेवन करती है तो मैगी में पाए जाने वाले लेड नामक तत्व के कारण उनकी प्रजनन क्षमता धीरे-धीरे कम होने लगती है। 29, दालचीनी पाउडर को नींबू के रस में मिलाकर पेस्ट बना लें और इससे अपने चेहरे पर लगाएं। कुछ देर बाद अपना चेहरा धो लें। आपकी त्वचा पर मौजूद दाग धब्बे धीरे-धीरे गायब हो जाएंगे। 30, चेहरे पर फुंसी हो तो बर्फ का टुकड़ा मल लें। 31, नीम के पत्तों का रस पीने से जीवन भर पेट में कीड़े पैदा नहीं होंगे और पेट हमेशा साफ रहेगा।
इस वीडियो में दी गई जानकारी सिर्फ सामान्य जानकारी और दादी माँ के अनुभव पर आधारित है। किसी भी स्वास्थ्य समस्या या संदेह की स्थिति में अपने डॉक्टर से सलाह लेना जरूरी है।
इसीलिए किसी भी घरेलू उपाय या टिप्स को अपनाने से पहले विशेषज्ञ की सलाह अवश्य लें।
दोस्तों, तो ये थी 31 जरूरी बातें जो आपके जीवन को और भी सरल बना सकती हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट्स में बताइए कि इसमें से कौन सी बातें आपके लिए सबसे उपयोगी रही। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। चाओ।